नमस्कार, आज हम हिंदी भाषा की सातवीं कक्षा की पाठ्य पुस्तक GYAN SAGAR के पाठ छः समय के अभ्यास के प्रश्न करेंगे। इस कविता का अध्ययन हम अपनी पिछली वीडियो में कर चुके हैं। यदि किसी बच्चे ने वह वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उस वीडियो को देख लें ताकि आपको सभी प्रश्न अच्छे से समझ में आ जाएं। हमारा पहला प्रश्न है कविता में से, तो आइए पहला प्रश्न शुरू करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। कविता में मनुष्यों को समय के साथ चलने के लिए क्यों कहा गया है? तो इसका उत्तर है, कविता में मनुष्यों को समय के साथ चलने के लिए कहा गया है क्योंकि समय कभी भी किसी के लिए नहीं रुकता है। एक बार जो समय बीत जाता है वह कभी भी लौटकर नहीं आता। इस बात को आप सभी जानते हैं कि बीता हुआ समय कभी भी वापस नहीं आता। इसलिए समय की महत्ता को समझते हुए हमें समय के साथ चलने के लिए कहा गया है कि इसीलिए समय की महत्ता को समझते हुए हमें समय के साथ चलने के लिए कहा गया है। अगला प्रश्न, प्रकृति समय के अनुसार चलती है, स्पष्ट कीजिए। तो इसका उत्तर है, प्रकृति समय के अनुसार चलती है। निश्चित समय आने पर ही ऋतुओं में परिवर्तन देखा जाता है। प्राकृतिक आपदाएं आने पर भी समय की गति में कोई बदलाव नहीं आता है। समय किसी का भी इंतजार नहीं करता क्योंकि समय सदैव ही गतिशील है, गतिशील है, गतिमान है। ठीक है, अब समय के अनुसार ही सर्दी की ऋतु आती है, समय के अनुसार ही गर्मी, वर्षा ऋतु, सभी ऋतुओं में जो परिवर्तन होते हैं वो समय के अनुसार ही होते हैं। तो इसीलिए कहा गया है कि प्रकृति भी समय के अनुसार चलती है। अगला प्रश्न, जिसका समय से कदम मिला, रहा समय उसी का प्यारा, इन पंक्तियों के माध्यम से क्या कहा गया है? तो इसका उत्तर है, इन पंक्तियों के माध्यम से कवि यह कहना चाह रहे हैं कि जो मनुष्य समय की कीमत और उपयोगिता को समझते हैं वे कभी भी समय को व्यर्थ नहीं करते। मतलब समय की बर्बादी नहीं करते, समय को व्यर्थ नहीं करते।
ऐसे व्यक्ति अपना हर काम समय के अनुसार करते हैं और उन्हें जीवन में सफलता मिलती है और उनका समय उनके कर्मों की वजह से अच्छा हो जाता है। जब वो सभी अपने सभी कार्य समय पर पूरे करते हैं तो समय भी उनका जो है अच्छा हो जाता है। अगला प्रश्न, कविता के माध्यम से कवि क्या संदेश देना चाहता है? तो इसका उत्तर है, इस कविता के माध्यम से कवि यह संदेश देना चाहता है कि समय कभी भी किसी के लिए नहीं रुकता। जो व्यक्ति समय का महत्व समझते हुए अपना कार्य समय पर पूरा करते हैं, उनको जीवन में सफलता मिलती है। और जो व्यक्ति समय की कदर नहीं करते अर्थात समय का दुरुपयोग करते हैं, ऐसे लोग जीवन में समय की महत्ता को पहचानते हुए ऐसे लोग जीवन में कुछ भी हासिल नहीं कर पाते। कहने का अर्थ है कि जो व्यक्ति समय का सदुपयोग करते हैं वो उन्हें जीवन में सफलता मिलती है, और जो व्यक्ति समय की कदर नहीं करते, समय का दुरुपयोग करते हैं, ऐसे लोग जीवन में कुछ भी हासिल नहीं कर पाते। इसलिए समय की महत्ता को पहचानते हुए हमें समय के साथ तालमेल बैठाकर जीवन में आगे बढ़ना चाहिए। अब हमारा जो अगला प्रश्न है वह पांचवा प्रश्न, तो आइए देखते हैं। कविता की पंक्तियाँ पूरी कीजिए। इतिहास डैश हमें समझना, समय सिखाता डैश, कि इतिहास सिखाता हमें समझना, समय सिखाता चलना, डैश हमको सिखलाता है कभी न डैश बदलना, और जीवन हमको सिखलाता है कभी न दिशा बदलना। समय के डैश में बहना जीवन एक डैश है, कि समय के दरिया में बहना जीवन एक मुक्ता है अर्थात मोती। अब अगला प्रश्न है, नीचे कुछ कथन दिए गए हैं, जो कथन कविता के भाव से अथवा संदेश से मेल खाते हैं उनके सामने सही का चिन्ह और जो मेल नहीं खाते उनके सामने गलत का चिन्ह लगाइए। तो देखते हैं, पहला है, प्रयत्न करने पर समय रुक सकता है। प्रयत्न करने पर समय रुक सकता है, हम अगर कोशिश करें तो हम समय को रोक सकते हैं? नहीं, तो क्या आएगा? गलत। जो पत्ता एक बार डाल से टूट गया फिर वह नहीं जुड़ता, ये बात बिल्कुल सही है कि जो पत्ता एक बार पेड़ से टूट जाए वह कभी भी दोबारा नहीं जुड़ सकता।
भीषण आंधी तूफान के आगे समय झुकता है, तो क्या आएगा? गलत, कि चाहे भीषण आंधी तूफान ही क्यों ना आ जाए, समय किसी के सामने, किसी के आगे नहीं झुकता। प्रकृति भी समय के अनुसार चलती है, हाँ। समय सबसे ज़्यादा बलवान है, हाँ। अब हमारा अगला प्रश्न है बातचीत के लिए, तो आइए देखते हैं हमारा अगला प्रश्न। हमारा बातचीत से संबंधित पहला प्रश्न है, जीवन को मोती क्यों कहा गया है? तो उत्तर है, जीवन को मोती कहा गया है क्योंकि मोती बहुत ही कीमती होता है, पर उसकी कीमत तब लगाई जाती है जब उसे समुद्र की गहराइयों से निकाल कर मनुष्यों के बीच लाया जाता है, तभी हमें उसकी कीमत का पता चलता है। उसी प्रकार हमारा जीवन भी बहुत ही कीमती बन सकता है यदि हम उसे आलस्य, अविवेक, कर्तव्य विमूढ़ता आदि के बंधनों से मुक्त कर सही दिशा प्रदान करें। अगला प्रश्न, क्या पूरा ब्रह्मांड समय के अनुसार चल रहा है, कैसे? तो इसका उत्तर है हाँ, पूरा ब्रह्मांड समय के अनुसार ही चल रहा है। ऋतु चक्र का परिवर्तन, दिन रात होना, सृष्टि का सृजन और विनाश होना सभी सदैव गतिमान समय के कारण ही है। हमारे जीवन में होने वाली प्रत्येक घटना समय का ही परिणाम है। अगला प्रश्न है, आप पूरे दिन में क्या-क्या किस-किस समय करते हैं, उसकी तालिका बनाकर चर्चा कीजिए। इस प्रश्न को आप सभी बच्चे स्वयं करेंगे कि आप अपने पूरे दिन में क्या-क्या कार्य करते हैं और किस समय उस कार्य को करते हैं। अगला प्रश्न है अनुमान और कल्पना से संबंधित। यदि आप सुबह समय पर विद्यालय नहीं पहुंच पाएंगे तो क्या होगा? तो ये उत्तर है, यदि मैं सुबह समय पर विद्यालय नहीं पहुंच पाया तो देर से विद्यालय पहुंचने का कारण अध्यापक को बताना पड़ेगा। पूरी कक्षा के सामने मुझे शर्मिंदा होना पड़ेगा, जो मुझे बहुत ही बुरा लगेगा, क्योंकि मैं समय का पाबंद व्यक्ति हूँ। जो व्यक्ति समय का पाबंद होता है, समय की कद्र करता है, यदि वह किसी दिन, एक भी दिन यदि वह लेट पहुँचता है तो उसे बहुत ही बुरा लगता है कि आज मैं लेट कैसे हो गया।
अगला प्रश्न है, मान लीजिए कि आपने समय रहते परीक्षा की तैयारी नहीं की और परीक्षा का दिन आ गया तो आप क्या करेंगे? तो उत्तर है, यदि मैंने समय रहते परीक्षा की तैयारी नहीं की और परीक्षा का समय नज़दीक आ गया है तो मैं सबसे पहले एक समय सारणी बनाऊंगा और उसी सारणी के अनुसार परीक्षा की तैयारी करूंगा। समय सारणी यानी कि टाइम टेबल, और उसी टाइम टेबल के अनुसार परीक्षा की तैयारी करूंगा। इसके अतिरिक्त मैं अपने शिक्षकों की मदद से पिछले वर्षों के प्रश्न पत्रों व महत्वपूर्ण प्रश्नों का चयन करवाकर उनका अभ्यास करूंगा। अगला प्रश्न, जीवन मूल्य से संबंधित। समय का हमारे जीवन में विशेष महत्व है। क्या समय हमें अनुशासन में रहना सिखाता है? कैसे? तो उत्तर देख लेते हैं इसका। हाँ, समय हमें अनुशासन में रहना सिखाता है। समय के चलते हमें विद्यालय में अनुशासन में रहना पड़ता है। अपने घरों में भी हमें अपने बड़ों के सम्मुख भी अनुशासन में रहना पड़ता है। वाहन चलाते समय, भ्रमण के दौरान, सार्वजनिक स्थानों में घूमते समय, खरीदारी करते समय हमें अनुशासन में रहना ही पड़ता है। अब जैसे मान लीजिए आप वाहन चला रहे हैं, गाड़ी चला रहे हैं, अगर आप ट्रैफिक के नियमों का पालन नहीं करेंगे तो आपको दंडित किया जाएगा, तो यानी कि आपको अनुशासन में रहना पड़ेगा उस समय। और अब आप सब्जी खरीदते हैं या बिजली का बिल भरते हैं मान लीजिए, अब वहाँ पर भी आपको पंक्ति में, लाइन में खड़े होना पड़ेगा, अपनी बारी का इंतज़ार करना पड़ेगा। ऐसा तो नहीं होया ना आप धक्का मुक्की करके सबसे आगे निकल जाओ तो आपको लोग कुछ नहीं कहेंगे, तो वहाँ पर भी आपको अनुशासन में रहना पड़ेगा। तो कहने का अर्थ है कि हमें हर जगह अनुशासन में रहना पड़ता है और समय हमें अनुशासन में रहना स्वयं ही सिखा देता है। अगला प्रश्न है, समय पर काम करने से क्या लाभ होते हैं? उत्तर है, समय पर काम करने से हाथ में लिया गया कार्य समय पर पूरा होता है। काम पूरा होने पर उसकी उपयोगिता बनी रहती है। अब मान लीजिए कोई काम है जिसे हमें आज ही करना था, अगर हम आज नहीं करेंगे तो कल उसका करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। अब हमने जो काम अगर आज कर लिया तो उसकी उपयोगिता जो है बनी रहेगी। अगर हम उस काम को कल कर देंगे तो काम तो वो हमारा हो जाएगा पर उसकी उपयोगिता ख़त्म हो जाएगी।
और हमें सफलता मिलती है। और यदि हम अपना हर काम समय पर करते हैं तो हमें सफलता अवश्य मिलती है। जैसे कि एक छात्र यदि सत्र के शुरू से ही जब आपका नया सेशन, नई क्लास शुरू होती है, तभी से यदि आप पढ़ाई करना शुरू कर दें, अपने पाठ्यक्रम को पूरा करने करने का प्रयत्न करें तो आपको परीक्षा के समय सफलता अवश्य मिलेगी। इसके अतिरिक्त यदि हमें अपना प्रत्येक कार्य समय पर करते हैं, यदि हम अपना सब प्रत्येक कार्य समय पर करते हैं तो हमें अपने घर परिवार के साथ समय व्यतीत करने का भी समय मिल जाता है। समय पर काम करने से हमारा बाहरी और आंतरिक जीवन सुखद तरीके से बीतता है। हमारा अगला प्रश्न है भाषा की बात से संबंधित, तो आइए देखते हैं। दिए गए शब्दों के कविता में से समान अर्थ वाले शब्द ढूंढकर लिखिए। समान अर्थ यानी कि समानार्थक शब्द। क्षण, क्षण का समान अर्थ क्या है? पल, हमेशा, सदा, मोती, मुक्ता, शक्तिशाली, बलवान। ये सभी जो हैं कविता में दिए गए शब्द हैं। अगला है ना या ता प्रत्यय जोड़कर नए शब्द बनाइए। जैसे चल जमा ना चलना, बदल जमा ना बदलना, समझ जमा ना समझना, झुक जमा ता झुकता, रुक जमा ता रुकता, जुड़ जमा ता जुड़ता। अब अगला प्रश्न है, नीचे दी गई ऋतुओं की एक एक विशेषता बताइए। ये ऋतुएँ दी गई हैं, यहाँ पे उन्हें हमें विशेषता बतानी है। तो वर्षा की विशेषता क्या है कि उसमें आर्द्रता होती है, ठीक है। और ग्रीष्म यानी गर्मी की विशेषता क्या है कि उस मौसम में क्या होती है, उष्णता होती है। और शीत यानी कि सर्दी की ऋतु की विशेषता क्या होती है, शुष्कता होती है। इसमें शुष्क होता है, इस सर्दी का जो मौसम होता है वो शुष्क होता है। जैसे आपने देखा होगा सर्दियों में हाथ पैर जो होते हैं शुष्क हो जाते हैं, त्वचा हमारी जो है शुष्क हो जाती है। बसंत की विशेषता क्या होती है? बसंत जब ऋतु आती है तो पूरा खुशनुमा होता है वहाँ पर, जो वातावरण है खुशनुमा हो जाता है। कि वर्षा ऋतु में जो वातावरण है वो कैसा हो, आर्द्रता भरा होता है, यानी कि वर्षा की विशेषता क्या है? आर्द्रता होती है उसमें। ग्रीष्म की यानी गर्मी की विशेषता क्या है कि उसमें उष्णता होती है। शीत यानी सर्दी की विशेषता क्या है कि उसमें शुष्कता होती है। और बसंत की विशेषता क्या है कि इसमें खुशनुमा हो जाता है वातावरण। तो बच्चों, ये थे पाठ छः समय कविता के अभ्यास के प्रश्न। आशा करती हूँ आपको सभी प्रश्न अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।